हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Abhyast Academy पर। जब से si की प्री परीक्षा संपन्न हुई है तब से अभ्यर्थियों के मन में कई तरह के सवाल, बेचैनी देखी जा सकती है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपके मन में चल रहे मेंस के सिलेक्शन संबंधी असमंजस को दूर करने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो के जरिए सबसे पहले परीक्षा का जो लेवल था उस पर चर्चा करेंगे, साथ ही साथ सिलेबस के अनुरूप प्रश्न आए थे कि आउट ऑफ सिलेबस ही प्रश्न थे, इसका विश्लेषण करके आपको बताएंगे। फिर सबसे अहम si के लिए कुल विज्ञापित पदों के अनुरूप कैटेगरी वाइज आपका cut off लगभग कितना आने वाला है, इसका विश्लेषण करके आपको सही मार्गदर्शन प्रदान करने की पूरी कोशिश करेंगे। पिछले तीन चार दिनों में सैकड़ों अभ्यर्थियों का फ़ोन, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, ईमेल और यूट्यूब में कमेंट के माध्यम से हमसे यही एक सवाल पूछा जा रहा है कि हमारा इतना अंक बना है, हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं, हमें आगे की तैयारी करनी चाहिए कि नहीं। आपकी इसी समस्या और बातों को ध्यान में रखते हुए हमने छत्तीसगढ़ के पांचों रेंज के अलग-अलग लगभग तीन से चार हज़ार si के अभ्यर्थियों से संपर्क किए और उनका मत जाने। इसके साथ-साथ हजारों अभ्यर्थियां जो हमारे टेलीग्राम और Whatsapp Group में जुड़े हुए हैं उनसे भी चर्चा कर उनका अंक जाने तथा उनका परीक्षा के संबंध में मत जानने के बाद विश्लेषण करने पर जो निष्कर्ष निकला है उसे आपसे इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाले हैं। साथ ही आपको si मेंस की तैयारी कैसे करनी है इस पर चर्चा करेंगे। हमें यकीन है कि आज का यह वीडियो आपके सभी सवालों का जवाब होगा और आप आगे बिना किसी दुविधा के अपनी तैयारी प्रारंभ कर सकेंगे। अब बात करते हैं si प्री परीक्षा की। तो परीक्षा में जो प्रश्न आए थे वे सरल थे या कठिन, यह कहना गलत होगा। यह डिपेंड करता है आपकी तैयारी के ऊपर कि आपने कितनी अच्छे तरीके से तैयारी किए हैं, कितना रिवीजन किए हैं और परीक्षा हॉल में कितना संतुलन बनाकर आपने प्रश्नों को हल किया है। हमारा मत यही है कि परीक्षा का लेवल मीडियम था और बहुत ही अच्छे प्रश्नों का सिलेक्शन किया गया था। हालांकि कुछ प्रश्नों ने आपको परेशान किया होगा, लेकिन ओवरऑल बात करें तो परीक्षा में जो प्रश्न आए थे बहुत ही बढ़िया थे। अच्छे तैयारी करने वाले अभ्यर्थी इसमें सत्तर परसेंट से ऊपर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। आइए बात करते हैं भाग एक भारत के सामान्य ज्ञान की। तो इसमें से बिल्कुल सिलेबस के अनुरूप ही प्रश्न पूछे गए थे और बहुत ही अच्छे लेवल के प्रश्न थे। हालांकि कुछ प्रश्नों को गहराई से पूछ लिया गया था। भारत की अर्थव्यवस्था, जिसमें से छह प्रश्न बने थे। भारत का इतिहास, आधुनिक एवं मध्य इतिहास, इसमें से भी छह प्रश्न बने थे। दर्शन शास्त्र से शानदार पांच प्रश्न आए थे। भारत का संविधान से पांच प्रश्न, भारत का भूगोल तीन प्रश्न, विज्ञान, प्रौद्योगिकी और पर्यावरण से पांच प्रश्न, समसामयिकी से चार प्रश्न और पुलिस से संबंधित एक प्रश्न पूछे गए थे। कुल प्रश्नों की बात करें तो इंडियन जीके से कुल पैंतीस प्रश्न बने थे। हमने बहुत सारे अभ्यर्थियों से चर्चा की, सबका यही मत है कि जो इंडियन जीके के प्रश्न हैं अन्य भागों की अपेक्षा थोड़े कठिन पूछे गए थे और बनाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। ओवरऑल बात करें तो पैंतीस प्रश्नों में से बीस से लेकर पच्चीस प्रश्न बहुत सारे अभ्यर्थियों ने हल किए हैं।
अब बात करते हैं भाग दो छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान की। तो इसमें से कुल 25 प्रश्न पूछे गए थे और प्रश्नों का लेवल मीडियम था और सिलेबस के अनुरूप ही आया था। इसमें सिलेबस में दो नए पार्ट यानी कि नक्सलवाद और पुलिस ऐड किया गया था, उनमें से काफ़ी प्रश्न बने हैं। आगे देखते हैं। लोक कला, साहित्य एवं संस्कृति, जनजाति एवं पुरस्कार से कुल छह प्रश्न बने थे। नक्सलवाद से शानदार चार प्रश्न बने थे। छत्तीसगढ़ पुलिस से तीन प्रश्न, छत्तीसगढ़ के भूगोल जिसमें से तीन प्रश्न आए थे, छत्तीसगढ़ के इतिहास दो प्रश्न, प्रशासन एवं पंचायती राज से दो प्रश्न, इसके साथ साथ छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था शानदार चार प्रश्न थे और छत्तीसगढ़ के समसामयिकी से सिर्फ एक प्रश्न बना था। ओवरऑल बात करें तो कुल 25 प्रश्न आए थे, जिसमें से अभ्यर्थियों ने 15 से 20 या 20 से 22 के बीच हल किए हैं। सामान्य मानसिक योग्यता, सामान्य गणित और सामान्य हिंदी से दस दस प्रश्न पूछे गए थे। इसके साथ साथ कंप्यूटर के सामान्य जानकारी और सामान्य अंग्रेजी से कुल पाँच पाँच प्रश्न आए थे। सभी प्रश्न सिलेबस के अनुरूप ही थे और बहुत ही अच्छे मीडियम लेवल के थे। अभ्यर्थियों को सिर्फ गणित के प्रश्नों को हल करने में समय का अभाव हुआ। ओवरऑल बात करें तो बहुत ही अच्छे लेवल के प्रश्न थे। आपका cut off कितना जा रहा है ये जानने से पहले आपको ये आंकड़े जानना अनिवार्य है। देखिए, सबसे पहले सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा हेतु आवेदन करने वाले उम्मीदवार कितने थे? एक लाख अड़तालीस हज़ार के लगभग थे। उसके बाद दस्तावेज सत्यापन और शारीरिक माप परीक्षण के बाद जो शेष अभ्यर्थी बचे थे उनकी संख्या थी सत्तर हज़ार सात सौ इकचालीस। प्री परीक्षा के लिए आवेदन नहीं किए हैं उनकी संख्या है तीन हज़ार तीन सौ अड़तालीस और प्री परीक्षा में शामिल नहीं होने वाले यानी कि अनुपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या है चार हज़ार चार सौ दो। ओवरऑल बात करें तो एसआई की प्री परीक्षा में शामिल होने वाले यानी कि उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या बैसठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे है और इन्हीं अभ्यर्थियों में से आपकी कैटेगरी वाइज आपका रैंक बनेगा और आपका cut off का निर्धारण होगा। बात करें कुल विज्ञापित पदों की तो कुल विज्ञापित पद है नौ सौ पचहत्तर और इसका बीस गुना यानी कि बीस गुना यानी कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ अभ्यर्थियों का सिलेक्शन मेंस परीक्षा के लिए होगा। आइए अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण आपके एसआई के cut off का निर्धारण किस प्रकार किया जाएगा। ये जो आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं ये कुल विज्ञापित पदों की संख्या ध्यान देखेंगे। अनारक्षित वर्ग ध्यान देंगे, अनारक्षित वर्ग का 405 पद है, अनुसूचित जाति है तो 115 पद, अनुसूचित जनजाति है तो शानदार 318 पद, इसके साथ साथ अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ सैंतीस पद निर्धारित किए गए हैं। कुल पदों की बात करें तो कुल 975 पद है। अब बिल्कुल ध्यान समझिएगा, जो अनारक्षित यानी कि जनरल कैटेगरी है उसमें 405 पद है, इनका 20 गुना यानी कि आठ हज़ार एक सौ एक सौ अभ्यर्थी इसमें आएंगे। जो अभ्यर्थी हैं वो एसटी वर्ग, एससी वर्ग, ओबीसी वर्ग से अच्छे अंक प्राप्त करने वाले भी इसमें आ सकते हैं। बात करें अनुसूचित जाति की एससी वर्ग की तो 115 का 20 गुना यानी कि कुल 2300 अभ्यर्थी सिर्फ अनुसूचित जाति वर्ग की रहेंगे। अनुसूचित जनजाति की बात करें एसटी वर्ग की तो 318 का 20 गुना यानी कि शानदार 6360 अभ्यर्थी इस वर्ग में रहेंगे ही, तो इनके लिए बिल्कुल गोल्डन चांस है।
बात करते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग की, तो इनका एक सौ सैंतीस का बीस गुना कुल सत्ताईस सौ चालीस अभ्यर्थी इस कैटेगरी में आएंगे। कुल पदों की बात करें तो नौ सौ पचहत्तर पद है और इनका बीस गुना उन्नीस हज़ार पाँच सौ अभ्यर्थियों का सिलेक्शन मेंस के लिए होगा। पदों की संख्या बहुत है और बीस गुना अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होना है। हमने बहुत सारे अभ्यर्थियों का मत भी जाने हैं, उससे यह निष्कर्ष निकला है अगर आप अनारक्षित वर्ग के हैं, अगर आपके साठ प्लस अंक बने हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। आपको बिना कोई दुविधा के तैयारी में अभी से लग जाना है। इसके साथ साथ महिला अभ्यर्थियों की बात करें तो पचपन प्लस आपके लिए सेफ होगा, लेकिन जो पचास से ऊपर प्रश्न प-, हल किए हैं उनको घबराना नहीं है, चांस उनका भी है, बिल्कुल निराश होने की जरूरत नहीं है। और पचास से ऊपर जिनका अंक बना है वे अभी इस तैयारी में लग जाएंगे। इसी तरह बात करें अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों की, तो पुरुष के लिए पचपन प्लस और महिला अभ्यर्थियों के लिए पचास प्लस अंक सेफ होंगे, लेकिन इससे भी कम अंक प्राप्त किए हैं उनको घबराना नहीं है, ये सिर्फ अनुमान है। ये तिरपन प्लस भी हो सकता है, बावन प्लस भी हो सकता है, पैंतालीस प्लस भी हो सकता है, लेकिन जो अनुमान लगाया जा रहा है उसी के अनुरूप आपको बताया जा रहा है। आप पैंतालीस प्लस भी हैं तब भी आप तैयारी में लग जाएंगे, आपकी तैयारी व्यर्थ नहीं जाने वाली है। बात करें अनुसूचित जाति यानी कि एससी वर्ग की, तो इनके लिए पुरुष वर्ग के लिए पचास प्लस और महिला वर्ग के लिए पैंतालीस प्लस। ओवरऑल बात करें तो चालीस प्लस भी हैं तब भी आप तैयारी में लग जाएंगे। अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी वर्ग की बात करें तो इनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही बढ़िया पोस्ट है, बहुत ही अच्छे मौके हैं। पुरुष अभ्यर्थी की बात करें तो पैंतालीस प्लस या चालीस प्लस और महिला अभ्यर्थी चालीस प्लस या इससे कम भी अंक प्राप्त किए हैं उनका भी सिलेक्शन होना तय है। तो आप अभी से बिल्कुल अपनी पूरी शक्ति के साथ तैयारी में लग जाएंगे। एसआई मेंस की तैयारी कैसे करनी है हमारे चैनल के माध्यम से हम अगले वीडियो में आपको डिटेल से बताएंगे, लेकिन अभी सिर्फ इतना कहना चाहेंगे, अपनी तैयारी में आप अभी से लग जाइए, बिना समय व्यर्थ किए एक भी समय नहीं गंवाना है, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी टफ होने वाला है। हमारे चैनल के माध्यम से आपको एसआई संबंधित जीके जानकारी और अपडेट्स मिलती रहेगी। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अगर आप हमारे Telegram channel और WhatsApp Group से नहीं जुड़े हैं तो उसमें हम डेली जी के करंट अपडेट्स, पीडीएफ और नोट्स अवेलेबल कराते हैं, जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। आप तुरंत उससे जुड़ सकते हैं। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।